आज की वीडियो में आपका स्वागत है। आज आपको हम बताने वाले कि राशन कार्ड धारकों के लिए सरकार की तरफ से एक बड़ी अपडेट आ गई है। Ration card e KYC. Ration card e KYC अगर आप नहीं कराते हैं तो दोस्तों आपका राशन कार्ड से नाम को हटा दिया जाएगा। तो दोस्तों ऐसा नहीं है, सरकार ने एक बड़ी खुशखबरी दी है। आप राशन कार्ड पे e-KYC ना कराने से आपका राशन कार्ड रद्द नहीं किया जाएगा। और दोस्तों राशन कार्ड की kyc की भी डेट को बढ़ा दिया गया है। इस वीडियो में लाइव आपको प्रूफ के साथ दिखाने वाला हूँ ऑफिशियल अपडेट क्या सरकार की तरफ से आई है। और दोस्तों राशन कार्ड में kyc के लिए सरकार का क्या मकसद है, e-KYC क्यों करवा रही है, आपको इस वीडियो में पूरा complete process step by step बताने वाला हूं। अगर आप चैनल पे पहली बार आए तो आपको सब्सक्राइब कर लेना है और आपको बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना है। चलिए स्टार्ट करते हैं।
तो आप देख सकते हो हम राशन कार्ड के ऑफिशियल ट्विटर अकाउंट पे आ गए हैं। Department of food and public distribution. चार दिन हो गए इस अपडेट को डाले हुए ट्विटर पे। यहाँ पर दोस्तों हम शो मोर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर दोस्तों आपको बताया गया है कि kyc का उद्देश्य लाभार्थियों की पहचान को सत्यापित करना है ताकि राशन वितरण अधिक पारदर्शी हो सके। अगर कोई व्यक्ति समय पर ही kyc नहीं करवा पाता तो उसका राशन कार्ड रद्द नहीं किया जाएगा। सरकार ने यह सुनिश्चित किया है कि सभी को kyc करने के लिए पर्याप्त समय और सुविधाएं दी जाए। दोस्तों आपको ये kyc तो करना ज़रूरी है, लेकिन इसकी जो डेट उसको भी बढ़ा दिया गया है। यहाँ पर बहुत से लोग अपने गांव को छोड़ के दूसरे स्टेट में कमाने गए हैं या विदेश में गए हैं, अब उन्हें राहत मिल जाएगी दोस्तों, क्योंकि वो आराम से अपने गाँव आ सकते हैं और kyc करा सकते हैं। इस डेट को बढ़ा दिया गया है, आपको डेट में बताने वाला हूँ। यहाँ पर दोस्तों बहुत से लोग बोल रहे होंगे कि kyc ना करने से राशन कार्ड रद्द हो जाएगा, तो ऐसा गलत है। यहाँ पर देखते हैं गलत का निशान आपको देखेगा। यहाँ पर दोस्तों ये पूरी तरह से गलत है। अगर कोई व्यक्ति समय पर ही kyc नहीं करवा पाता तो उसका राशन कार्ड रद्द नहीं किया जाएगा। सरकार की तरफ से ये अपडेट आई है दोस्तों। अब इसकी डेट को क्या बढ़ाया आपको मैं बताने वाला हूँ और सरकार का मकसद क्या है kyc कराने का आपको मैं दिखाने वाला हूँ। चलिए चलते हैं। आप देख सकते हो राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा विभाग की तरफ से इस नोटिस को जारी किया गया है तेईस सितंबर 2024 को। यहाँ पर डेट को बताया गया तीस सितंबर 2024 से बढ़ाकर इकतीस दिसंबर कर दी गई है। अब आप इकतीस दिसंबर तक ही kyc करा सकते हैं, अब आपको राहत मिल गई है। दोस्तों ये kyc कराने का सरकार का मकसद क्या है, चलिए। राशन कार्ड में e-KYC कराने का सरकार का दरअसल ये मकसद है। कई राशन कार्ड में ऐसे नाम भी हैं जिनकी शादी हो गई है या फिर किसी सदस्य का निधन हो चुका है, बावजूद इसके उस सदस्य के नाम पर हर महीने राशन जा रहा है। ऐसे में नियमों के मुताबिक इन सदस्यों का नाम राशन कार्ड से हटवाने के लिए उपभोक्ता को पाबंद किया जाएगा। सरकार का मकसद ये है, अगर किसी का निधन हो चुका है उसका नाम हट जाएगा, अगर किसी की शादी हो गई है उसका नाम हट जाएगा। इससे सरकार को फायदा होगा और राशन जो नया बनवाने चाहते हैं, राशन कार्ड में नाम जो ऐड करना चाहते हैं उनको भी फायदा होगा। इससे नया नाम जुड़ पाएगा और नया राशन कार्ड बन पाएगा। तो दोस्तों ये सरकार का मकसद। I hope अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आई है तो मेरे चैनल को आपको सब्सक्राइब कर लेना है। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक और कमेंट भी करना दोस्तों। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट पे। बाय।